तो hello dear friends, welcome to my YouTube channel NCERT aim point. तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक या दो दिन में आपकी Exam scheme आ जाएगी। देखो आज Exam scheme आपकी आ गई है, अब आपको मेहनत करके, खूब मेहनत करके पढ़ना है, ठीक है ना। मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि कब कब आपके एग्जाम पेपर है, ठीक है ना। और आपको कॉपी और पेन लेकर साथ में बैठना है, और जितने भी पीसीएम और पीसीबी वाले स्टूडेंट हैं उनको साथ में अपने जो पेपर की डेट है वो साथ में लिखते जाना मेरे साथ साथ, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में पूरी एग्जाम शीट के बारे में।
तो फ्रेंड्स देख लेते हैं कि सचिव उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल विज्ञप्ति है दिनांक 3 फरवरी 2022 को उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल के सभागार में सभापति उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद निदेशक माध्यमिक शिक्षा उत्तराखंड की अध्यक्षता में वर्ष 2022 के हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा कार्यक्रम के निर्धारण हेतु परीक्षा समिति की बैठक हुई। परीक्षा समिति द्वारा सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल द्वारा संचालित हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट 2022 की लिखित परीक्षाएं दिनांक 28 मार्च 2022 से आरंभ होकर 18 अप्रैल 2022 के मध्य संपादित किए जाने पर परीक्षा समिति द्वारा सहमति प्रदान की गई। तो फ्रेंड्स आपके एग्जाम 28 मार्च 2022 से आरंभ होंगे और 18 अप्रैल 2022 के मध्य तक संपादित हो जाएंगे। तो आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है मेरे साथ, मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा कि कब कौन सा पेपर है आपका, ठीक है ना, एंड तक बने रहना। तो आइए चलते हैं स्कीम की तरफ। देखो उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा कार्यक्रम 2022। अपनी कॉपी उठाओ और पेन उठाओ और मेरे साथ साथ जब जो जो पेपर है वो लिखते जाओ। पीसीएम के स्टूडेंट, आर्ट के स्टूडेंट, ठीक है ना। निर्देश दिया गया है कि हाई स्कूल के विद्यार्थी प्राय साढ़े सात बजे अपने परीक्षा कक्ष में उपस्थित हो जाएंगे, ठीक है, तथा इंटरमीडिएट के परीक्षार्थी दोपहर के डेढ़ बजे अपने परीक्षा कक्ष में उपस्थित हो जाएंगे। हाई स्कूल के परीक्षा, जो हाई स्कूल के विद्यार्थी हैं उनको सात पैंतालीस, सुबह के सात पैंतालीस से आठ बजे तक एवं इंटरमीडिएट के जो विद्यार्थी हैं उनको डेढ़ बजे से एक पैंतालीस से दो बजे तक पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय प्रश्न पत्र पढ़ने हेतु प्रदान किया जाएगा। ये बात आप जान लो, ठीक है ना, कि आपके जो 10th के स्टूडेंट हैं उनको सात तीस से सात तीस से अपने रूम में पहुंच जाना है, ठीक है ना। और जो 12th के स्टूडेंट है उनको एक तीस पर ठीक है ना। दोपहर के एक तीस पर अपने परीक्षा कक्ष में उपस्थित हो जाना है, क्योंकि आपको 15 मिनट का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा, ठीक है ना। पूरी रणनीति बताऊंगा मैं आपको कैसे कैसे अब तैयारी में जुटना है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, आपके एग्जाम 28 मार्च से स्टार्ट है। तो देखो जरा ध्यान से अपनी स्कीम देखो जरा ध्यान से। हाई स्कूल का जो हाई स्कूल के बारे में बता रहा हूं मैं, 28 मार्च को हिंदी का पेपर है प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक, ठीक है ना। टेंथ टेंथ वालों का हो गया। अब ट्वेल्थ वालों का दोपहर के 28 मार्च को ही दोपहर के 2 बजे से 5 बजे तक हिंदी का पेपर होगा, ठीक है ना। 28 मार्च को दोपहर के 2 बजे से 5 बजे तक हिंदी का पेपर होगा और कृषि हिंदी का, जो एग्रीकल्चर से बिलोंग करते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं 29 मार्च की। 29 मार्च को जो 10th वालों का पेपर है 8 बजे से 10 बजे तक, वो हिंदुस्तानी संगीत आप देख सकते हो जो है इसमें, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं हम 30 मार्च की। 30 मार्च में <clears throat> 10th वालों का कोई पेपर नहीं है और जो 12th वालों का पेपर है 2 से 5 बजे तक, वो है भूगोल और भूगर्भ विज्ञान का, ठीक है ना। आगे बात कर लेते हैं 31 मार्च के बारे में। 31 मार्च को जो 10th के स्टूडेंट हैं उनका जो पेपर है 8 बजे से 11 बजे तक विज्ञान का, ठीक है ना। कब है? 31 मार्च को विज्ञान साइंस का पेपर है। और उसकी सेकंड मीटिंग में दोपहर को जो 12th के स्टूडेंट है 2 बजे से शाम के 5 बजे तक जीव विज्ञान का पेपर है, ठीक है। ध्यान रखना जीव विज्ञान का, और जो एग्रीकल्चर वाले हैं वो भी देख सकते हो, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं 1 अप्रैल की। 1 अप्रैल को जो 10th का स्टूडेंट है उनका जो एग्जाम है वो हिंदुस्तानी संगीत और हिंदुस्तानी संग, संगीत परकशन वादन, इसमें कोई आपके कोई पेपर नहीं है 12th वालों का, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं जो 4 मार्च को सुबह 8 बजे से 11 बजे तक जो 10th के स्टूडेंट है जो गृह विज्ञान से संबंधित है उनका गृह विज्ञान का पेपर है, ठीक है ना लड़कियों। तो और जो 12th वाले हैं सुन लो जरा ध्यान से, 12th वालों चार अप्रैल को 4 अप्रैल को आपका 2 बजे से 5 बजे तक गणित का पेपर है, Mathematics का। तो देख लो चार मार्च से सॉरी चार अप्रैल से गणित का पेपर है आपका, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं, इसके बाद जो 10th के स्टूडेंट हैं पांच अप्रैल को, पांच अप्रैल को जो 10th के स्टूडेंट है प्रातः प्रातः 8 बजे से 11 बजे तक 10th के स्टूडेंट का Mathematics का पेपर है, 12th का कोई पेपर नहीं है, ठीक है। आगे देख लेते हैं छह 12th का जो पेपर है इसमें पाँच पाँच अप्रैल को वो आप देख सकते हो राजनीति विज्ञान का पेपर है। फिर आगे एग्रीकल्चर वनस्पति विज्ञान, ठीक है ना, वो आप देख सकते हो। तो जो 6 अप्रैल है, 6 अप्रैल में 10th वालों का कोई पेपर नहीं है और 12th वालों का जो पेपर है वो हिंदुस्तानी संगीत वगैरह वगैरह गायन में ही है, ठीक है ना। आगे हम देख लेते हैं, अब अब देखते हैं सात अप्रैल को, सात अप्रैल को सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे तक 10th वालों का सामाजिक का पेपर है, ठीक है ना, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। भौतिक जो सात अप्रैल को 12th वालों का जो पेपर है वो दो बजे से पांच बजे तक भौतिक विज्ञान का पेपर है सात अप्रैल को, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं आठ को, आठ अप्रैल को श्याम इसके क्या बोलते हैं 10th वालों का उर्दू का पेपर है, ठीक है। और 12th वालों का दो बजे से पांच बजे तक समाज शास्त्र का पेपर है, ठीक है। इसके बाद नौ अप्रैल को देख लेते हैं। नौ अप्रैल को टेंथ ट्वेल्थ वालों नौ अप्रैल को, नौ अप्रैल को <clears throat> जो 10th वाले स्टूडेंट हैं उनका संस्कृत का पेपर है, लेकिन नौ अप्रैल को दो बजे से पांच बजे तक नौ अप्रैल को 12th वालों का अंग्रेजी का पेपर है, ठीक है। मैं पूरा इसमें बताने वाला हूं, आप स्कीम में लिखते रहना। साथ में ही ग्यारह अप्रैल को, ग्यारह अप्रैल को 10th वालों का अंग्रेजी का पेपर है, 12th वालों का कोई पेपर नहीं है। और इसमें 12th वालों का आपका दो बजे से पांच बजे तक संस्कृत पंजाबी का पेपर है, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद अब सुनो, ग्यारह अप्रैल को हो गया, बारह अप्रैल को, बारह अप्रैल को 10th वालों का जो पेपर है आठ बजे से ग्यारह बजे तक वो रंजन कला का है, ठीक है। लेकिन बारह अप्रैल को दो बजे से पांच बजे तक, दो बजे से पांच बजे तक बारह अप्रैल को रसायन विज्ञान का पेपर है 12th वालों का, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हो जिसका कंप्यूटर विज्ञान है, ग्रह विज्ञान है, 12th वालों का ग्रह विज्ञान अट्ठारह अप्रैल को है। तो सीधी सी बात मैं आपको बता दूं, जो 12th वाले बच्चे हैं उनके पेपर, उनके पेपर खत्म हो रहे हैं बारह अप्रैल को, उनके पेपर खत्म हो रहे हैं बारह अप्रैल को। अब मैं आपको टिक करा देता हूं कि कब कब आपका पेपर है 12th वालों, ठीक है। तो 12th वालों का जो पेपर है देखते हैं कि 28 मार्च को, 28 मार्च को आपका हिंदी का पेपर है, 28 मार्च को आपका हिंदी का पेपर है, तो मैंने टिक करवा दिया हिंदी का पेपर। आगे हम देख लेते हैं दूसरा 12th वालों का जीव विज्ञान का पेपर है 31 मार्च को, जीव विज्ञान का पेपर है 31 मार्च को, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं नेक्स्ट, आगे आगे देख लेते हैं 12th वालों का गणित का जो पेपर है, 12th वालों का गणित का जो पेपर है वो 4 अप्रैल को है। 4 अप्रैल को गणित का पेपर है, 4 अप्रैल को गणित का पेपर है। वो आप देख सकते हो कितने कितने दिन की छुट्टी पड़ रही है इनके बीच में, ठीक है ना। तो इसके बाद हम देख लेते हैं 12th वालों का भौतिक विज्ञान का पेपर। 12th वालों का भौतिक विज्ञान का पेपर आपका पड़ रहा है 7 अप्रैल को। देखो 7 अप्रैल को भौतिक विज्ञान का पेपर आपका पड़ रहा है, ठीक है। अब इसके बाद हम देख लेते हैं 12th वालों का अंग्रेजी का पेपर। 12th वालों का अंग्रेजी का पेपर के बारे में देख लेते हैं। 12th वालों का अंग्रेजी का पेपर 9 अप्रैल को पड़ रहा है, 9 अप्रैल को, ठीक है ना। इसके बाद हम देख लेते हैं 12th वालों का रसायन विज्ञान का पेपर। आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। रसायन विज्ञान का पेपर आपका है 12 अप्रैल को, 12 अप्रैल को रसायन विज्ञान का आपका पेपर है, ठीक है ना। तो ये आपके पेपर है जो, ठीक है ना, आपको अच्छी तरीके से देना है। लास्ट में हम कंडीशन पढ़ लेते हैं क्या है। प्रश्न पत्रों के क्रम में जो विद्यार्थी को कोई भी आश्वासन नहीं दिया जा सकता, ठीक है। मतलब कहने का यह है कि कोई गलती आपको मिलती है, ठीक है ना, कोई भी आपके पास त्रुटि आती है तो बाद में ही बताओगे आप। जो दूसरी कंडीशन है, दृष्टिहीन मस्तिष्क, आगे लिखा हुआ है कि प्रश्न पत्रों के क्रम में विद्यार्थी को कोई भी आश्वासन नहीं दिया जा सकता। आगे दूसरी कंडीशन है, दृष्टिहीन मस्तिष्क स्तंभ से पीड़ित शारीरिक रूप से विकलांग तथा डिस्क्लेसी विद्यार्थियों के लिए 2 घंटे का प्रश्न पत्र 2.5 घंटे का और 3 घंटे का प्रश्न पत्र 4 घंटे का होगा। तो मैं फिर आपको बता दूं, जो आपके एग्जाम हैं वो 28 मार्च से 18 अप्रैल तक खत्म हो रहे हैं। लेकिन जो 12th के पीसीएम के स्टूडेंट है या पीसीबी के स्टूडेंट है उनके 28 मार्च से 12 अप्रैल के बीच पेपर होंगे। तो अपना पूरी कंडीशन है अपनी अप्लाई कर लो। तो 2 बजे से आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा, 2 से 3, 3 से 4, 4, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, तो 3 घंटे का आपका पेपर होगा। 15 मिनट पहले आपको अपने रूम में चले जाना है पेपर देने के लिए, ठीक है ना, और 1 घंटे पहले आपको अपने क्लासरूम में पहुंच जाना है। तो आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक या दो दिन, एक मैंने वीडियो बनाई थी कि एक या दो दिन में आपकी स्कीम आ जाएगी और ऐसा ही हुआ। तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास इसको शेयर कर दीजिए। ऐसी ही नई वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you.